Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 12th के फ्लेमिंगो बुक से a thing of beauty poem जो कि जॉन किट्स द्वारा लिखा गया है उसे पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पोएम को स्टार्ट करने से पहले हम पोएट के बारे में जान लेते हैं। इस पोएम के पोएट जॉन कीट्स का जन्म लंदन में 31 अक्टूबर 1795 में हुआ था। वो एक English पोएट थे जिन्होंने बहुत सारे इन्फ्लुएंशियल पोएम्स लिखा, जिसमें कि Eve of Saint Agnes, Ode on a Grecian Urn, Ode on a Melancholy, जो उनका सबसे सक्सेसफुल पोएम रहा वो सॉलिट्यूड, जो कि द एग्जामिनर के द्वारा पब्लिश हुआ और वहां से इनका करियर पोएट के रूप में लॉन्च हुआ। हम देखेंगे कि 1821 में इनकी मृत्यु हो गई जब वो 25 साल के थे, लेकिन जितने समय तक वो जीवित रहे उतने समय में उन्होंने English पोएट्री के करियर में रिमार्केबल काम किया और अपना रिमार्केबल करियर बनाया। पोएम को शुरू करते हैं। ये जो पोएम है a thing of beauty, इसमें पोएट जो हैं वो बता रहे हैं कि जो जितनी भी खूबसूरत चीजें होती हैं ना, वो हमें इमेंस हैप्पीनेस प्रोवाइड करती हैं। जो खूबसूरत चीजें होती हैं वो इटर्नल होती हैं, उनकी खूबसूरती ना कभी फेड होती है ना कभी खत्म होती है। वो ये भी बताना चाह रहे हैं ये जो खूबसूरत चीजें हैं ना, इसको हम लोग सेडी शेल्टर भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब हम कंफर्टेबली सोते हैं उस समय जो हम खूबसूरत सा सपना देखते हैं और रिलैक्स करते हैं वो भी इस ब्यूटी के अंतर्गत ही आता है। और ये सारी चीजें हमें अच्छा हेल्थ प्रदान करता है। और जो चीज खूबसूरत है, प्यारा है, उसे जब हम एक बार देख लेते हैं तो वो हमारे दिलो दिमाग में हमेशा के लिए बस जाता है। जब उन खूबसूरत चीजों को हम याद करते हैं, उनको रिकॉल करते हैं, तो वो हमारे बॉडी और माइंड को रिफ्रेश कर देता है, हेल्दियर बना देता है और एक तरह से देखें तो हमारे मन को भी बहुत ज्यादा शांति प्रदान करता है। जो पोएट हैं वो कह रहे हैं कि जो लोग यहाँ पे हैं उनके मन के अंदर ये चीज देखने को मिलता है कि वो बहुत ज्यादा अर्थली थिंग्स से जो कि पृथ्वी पे उपलब्ध है उन सब चीजों से वो अटैच्ड होते हैं। और ये जो अटैचमेंट देखने को मिलता है वो बिल्कुल ऐसा प्रतीत होता है कि ये एक तरह का अरेंजमेंट है और वो अरेंजमेंट फूल और पत्तों से मिलके बना हुआ है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि वो बिल्कुल गार्लैंड जैसा होता है। आगे हम लोग ये भी देखेंगे इस पोएम में जो पोएट बता रहे हैं वो ये है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि मटेरियलिस्टिक थिंग्स से कनेक्टेड हैं, इस पृथ्वी पे जो सामान है उन सब चीजों से अट्रैक्टेड हैं, अटैच्ड हैं। और ये मटेरियलिस्टिक चीज और कुछ नहीं है, लोगों का दिखावा, लोगों का सोच, रहते कुछ और है, दिखाते कुछ और है। और ये जो कनेक्शन है ना मटेरियलिस्टिक थिंग्स का, ये मनुष्य को उसके आंतरिक खुशी से भटकाता है। और ये इसलिए होता है क्योंकि अगर जो लोग मटेरियलिस्टिक चीजों पे फोकस करते हैं उनके मन के अंदर ये चीज होगा कि वो और ज्यादा चीजों को प्राप्त करे, और उनके हिसाब से ऐसा लगता है कि अगर बहुत ज्यादा रिसोर्सेज उनके पास रहेंगे तो उनको बहुत ज्यादा खुशी प्राप्त होगी। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, हर सुख सुविधा है और आप उसके बावजूद भी अंदर से खुश नहीं हैं, तो फिर उन सारे रिसोर्सेज का कोई महत्व नहीं है। कवि बता रहे हैं कि ये जो दुनिया है इसमें बहुत सारी नेगेटिविटी है, नफरत है, लालच है। पोएट के हिसाब से हम देखेंगे कि ये जो दुख, कष्ट, दर्द जो हमारे मन के अंदर बैठ जाता है ना, ये बस उसी नेगेटिविटी की वजह से होता है। उनका मानना ये है कि जितनी भी नेगेटिविटी है ना, ये सब गायब तभी हो सकती हैं जब हम अपने सराउंडिंग में सुंदर से, अच्छे से, बहुत बेहतरीन चीजों को रखें और उसको हम देखें, और उस सुंदरता से जो वाइब निकल के आएगी, नेगेटिव वाइब को हमेशा के लिए खत्म कर देगी। उनका ये भी मानना है कि ये इसलिए है क्योंकि जो खूबसूरत चीजें होती हैं ना, वो ज्यादा कुछ तो हमारे लिए नहीं करती हैं और हमारे पास ज्यादा कुछ नहीं लाती हैं, बस एक चीज लाती हैं जिसे हर मनुष्य को आवश्यकता होती है, वो होती है पॉजिटिविटी। हम सभी को पता है कि मनुष्य और प्रकृति, इन दोनों के बीच एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। जो इस प्लेनेट का सुंदरता है उसी के माध्यम से हम एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं। अगर देखा जाए तो हर सुबह हम लोग सुंदर सा, अच्छा सा, एकदम फ्रेश फ्लावर्स तोड़ा करते हैं और उससे हम लोग उसकी माला बनाते हैं। ये सारी चीजें हमारे स्पिरिट को बूस्ट करती है और ये सुंदरता जो है, प्रकृति की सुंदरता, ये हमारे प्रॉब्लम को भूलने में बहुत मदद करती है। वो चाहे एक क्षण के लिए आप भूल रहे हो अपने प्रॉब्लम्स को और उस सुंदरता के सागर में गोते लगाने लग रहे हो, कुल मिला के जो नेचर की ब्यूटी है वो हमेशा हमारी मदद ही करती है, हमको अपने प्रॉब्लम से अलग भटका के अपने सुंदरता में डुबो लेती है। जो पोएट हैं वो इन्फॉर्म करना ये चाह रहे हैं कि जो भी चीज हमारे आसपास है ना, वो सब खूबसूरत चीजें हैं, उसको देखिए, समझिए और उसको फील करिए। वो ये भी बता रहे हैं कि जो ब्यूटी है ना, वो आई कैचिंग साइट होता है, जिसको हम देख के देखते रह जाते हैं, हम उसके बारे में सोचने लगते हैं। तो कुल मिला के जॉन कीट्स का ये मानना है कि हम सभी को हर एक चीज में सुंदरता देखनी चाहिए, सुंदरता खोजनी चाहिए। जो पोएट हैं वो और भी सारे भगवान के क्रिएशन के बारे में बता रहे हैं जिसे हम सभी को देखना चाहिए। उसी तरीके का एक क्रिएशन है सन, जो कि हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। आगे पोएट जॉन कीट्स ये भी बता रहे हैं कि एक तारा जो आकाश में चमचमाता रहता है, जिसे हम चांद कहते हैं, उसकी खूबसूरती कितनी बेहतरीन होती है, जिसका कंपैरिजन हम किसी के चेहरे से कर देते हैं। वो कहते हैं कि अगर देखना है तो उस पेड़ को देखिए जिसके अंदर नेचुरल ब्यूटी है, वो भी हमें अपनी तरफ आकर्षित ही करती है। जॉन कीट्स बताना चाह रहे हैं कि जो यहाँ पे रहने वाले एनिमल्स हैं वो ये प्रूव कर देते हैं कि जो हमारा ये दुनिया है ना, ये जीवित लोगों के लिए है। और जीवित लोगों के लिए इसलिए क्योंकि यहाँ पे हम अपनी जिंदगी को एक सुंदर सा आकार, सौंदर्य और प्रकृति में रह के दे सकते हैं। पोएट बता रहे हैं कि कुछ फूल ऐसे भी हैं जो कि बहुत प्यारे होते हैं, जैसे डेफोडिल्स, जो कि लाइवलीनेस के बारे में बात करते हैं। कहते हैं कि ये दुनिया जो है it is full of life, ये दुनिया हरियाली से परिपूर्ण है। कवि इस कविता में ये भी बता रहे हैं कि जो पानी का बहता हुआ धारा होता है वो भी हमें रिफ्रेशमेंट प्रदान करता है। आप देखें तो गर्मियों के दिन में जो नदियां कंटिन्यूअसली बहती रहती हैं, अगर उसमें हम जाते हैं तो हम बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड फील करते हैं, क्योंकि वो कूलिंग इफेक्ट हमें दे जाता है। कवि बताते हैं कि जो जंगल है जिसमें बहुत सारे मस्क हैं, रोज फ्लावर्स हैं, ये जितने भी खूबसूरत फ्लावर्स हैं ना, ये बहुत खूबसूरत दृश्य का आकार बनाए रहते हैं और जिसको देखने के लिए हम बहुत बेचैन रहते हैं। और बेचैनी का कारण ये होता है कि वो जो सिनेरियो होता है वाकई में बहुत खूबसूरत होता है। कवि ये भी बताना चाह रहे हैं कि जो ब्रेव सोल्जर होते हैं ना, उनकी जो इंस्पायरिंग स्टोरीज होती हैं, उनके किए हुए अच्छे कर्म जो होते हैं वो भी बहुत खूबसूरत हुआ करते हैं, उसे हम सभी को भूलना नहीं चाहिए। क्योंकि ये ब्रेव सोल्जर्स ऐसे होते हैं ना कि अपने लाइफ को रिस्क में डाल के, अपने लाइफ को सेक्रीफाइस करके हम सभी को प्रोटेक्ट करते हैं। अंततः कवि के माध्यम से हमें ये पता चलता है कि ये जो जिंदगी है ये तब बहुत कठिन हो जाती है जब हम प्रकृति के सौंदर्य से अलग हो जाते हैं, प्रकृति के सौंदर्य से बिछड़ जाते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि बिना सौंदर्य के, बिना अच्छी चीजों के ये जिंदगी जिंदगी नहीं रहती, ये जिंदगी बहुत कठिन हो जाती है। और यहाँ पे आपका ये पोयम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.